झूठ नहीं बोलता। पूरी सूची बना के कुछ को एक साल, कुछ को दूसरे साल और तीसरे साल में सबको कर दूँगा, सबको कर दूँगा। बड़ा ना हो, छोटी कुटिया हो, इतना हक तो सबका है। और वो रसोई गैस महँगी हो गई थी थोड़ी, सही बात है कि नहीं? अरे सही है कि नहीं? तो उज्ज्वला की जो बहनें हैं वो, और उसके साथ साथ लाडली बहनें, उनको 450 रुपया में रसोई गैस दूँगा, साढ़े चार सौ रुपया में। अब बड़ी समस्या सामने आ रही है भाई, कलेक्टर भी ध्यान दें। अब रसोई गैस का कनेक्शन तो पता चला श्रीमान जी के नाम पे, साहब के नाम पे, बहना के नाम पे है ही नहीं। तो ये गैस वालों से बात करके अब साहब के नाम की गैस बहन के नाम करवाओ जल्दी जल्दी। पैसा हम देंगे गैस कंपनी को, वो आपको लौटाएगी। अभी आपको गैस के पूरे पैसे देने पड़ेंगे, फिर आपके खाते में पैसा लौटाएँगे, वो वापस करेंगे, क्योंकि उनको तो पूरे देने पड़ेंगे। उनको देके लाडली बहना के खाते में मैं डालूँगा और उजला गैस वाले जो पैसा वो कंपनी को दूँगा तो कंपनी आपके खाते में डालेगी और अगले महीने से शुरू कर दूँगा। तो धीरे धीरे सब व्यवस्था मैं बनाता चला जा रहा हूं। अपने बच्चों की पढ़ाई लिखाई, अब मेरे भांजे भांजी तो अच्छे से पढ़े। अच्छा एक बात बताओ, मजदूर का बेटा मट्टी काय को खोदे साहब? अगर बुद्धि और अकल है तो उसको भी डॉक्टर इंजीनियर बन दो भैया। किसान के बेटा बेटी भी आगे बढ़े। और इसलिए कई योजना चला रहा हूं मैं। मेरी बहनों, मैंने बच्चों को लालच दिया, लालच। जैसे तुम कहते हो ना कि बेटा मान जा मैं टाफी दूँगी, छोटा बच्चा अगर रूठ जाता है तो मैं कहता हूं बेटा बेटी पढ़ो, अच्छे नंबर लाओगे तो मामा लैपटॉप देगा, बारहवीं में अच्छे नंबर लाओगे तो मामा स्कूटी देगा। इस साल दी मैंने स्कूटी, लैपटॉप के भी पच्चीस पच्चीस हजार डाले। ये लालच काय को दे रहा हूं मैं? इसलिए कि इस लालच में ही पढ़े कि मामा से स्कूटी लेंगे पढ़ो रे, मामा से लैपटॉप लेंगे पढ़ो रे, इस बहाने बच्चों की पढ़ाई अच्छी हो जाएगी। भाई सही बात है कि नहीं पता? अच्छी पढ़ाई हो जाए उनकी, तो तुम्हारे बच्चे भी डॉक्टर इंजीनियर बने ना भाई। अगर बुद्धि है तो बनना चाहिए। और पैसे की चिंता मत करना, सुन लेना भाई भी और बहन भी, अपने बच्चों का एडमिशन अच्छी पढ़ाई के कारण अगर उनका डॉक्टरी वाले कॉलेज में, अब तो यहीं खुल रहा है मेडिकल कॉलेज, इंजीनियरिंग कॉलेज में और बड़े कॉलेज में हुआ तो फीस बहुत ज्यादा रहती है। अरे मेडिकल कॉलेज की प्राइवेट की फीस रहती है 12-13 लाख रुपया साल। अब गरीब तो नहीं दे सकते, इतनी दे सकता है क्या? किसान भी नहीं दे सकता। और इसलिए मैंने तय किया है, सुनना ध्यान से, कोई चिंता मत करना, उन बच्चों की फीस माता पिता नहीं भरवाएंगे। कौन भरवाएगा? जोर से बोलो, मामा भरवाएंगे। मैं पढ़ाऊंगा ना मेरे बच्चों को, मैं पढ़ाऊंगा, काय को चिंता करते हो, ताकि पढ़ के वो आगे बढ़ सके। मेरे भाइयों बहनों, मुझे कोई पद का लालच नहीं है, मैं इसलिए सरकार चला रहा हूं। अगर ये हाड़ मांस मेरा तुम्हारे काम आ जाए, बच्चों के काम आ जाए, तो मेरी जिंदगी सफल हो जाए। बस इसके लिए मैं काम कर रहा हूं और कोई लालच नहीं है मुझे। आओ मिलके हम सब, हम सब मिलके एक नया मध्य प्रदेश बनाएं, जहां कोई भूखा ना हो, जहां कोई दुखी ना हो, जो जरूरी चीजें सबके लिए हो जाए, उसके लिए मैं काम कर रहा हूं। और उसी उद्देश्य को पूरा करने के लिए मुझे आप सबका साथ चाहिए। आप सबका साथ चाहिए मुझे। सबका साथ मिलेगा? बोलो, अरे सबका साथ मिलेगा। देखो, कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी की बात नहीं कर रहा, मैं आपकी भलाई की बात कर रहा हूं। जो आपका भला करे उसको वोट देना चाहिए कि जो आपको लूटे उसको वोट देना चाहिए? अरे जोर से बताओ, जो भला करे उसको वोट देना चाहिए कि नहीं? तो जब मैं जी जान से लगा हूं, भारतीय जनता पार्टी की सरकार लगी है, पीएम साहब का भी आशीर्वाद है, तो फिर से भारतीय जनता पार्टी जीतना चाहिए कि नहीं? सब बताएं, जीतना चाहिए कि नहीं? इधर भाई भी बताएं, जीतना चाहिए कि नहीं? तो मैं कह रहा हूं छोड़ दो पार्टी लाइन और कहो जिसने हमारा काम किया हम उसके साथ रहेंगे। ऐसा बना दो इस चुनाव को कि जनता ही लड़े कि हम लड़ेंगे और हमारी सरकार बनाएंगे। नेताओं का चुनाव ही नहीं बचेगा। और सुनो, अगले टर्म में हर परिवार में एक रोजगार की व्यवस्था करूंगा, हर परिवार में एक रोजगार। और इसलिए आओ मेरे बहनों और भाइयों, सारे भेद भूल जाएं, मिलके सब इकट्ठे हो जाएं और आओ मेरे साथ, आओ भाई के साथ, आओ मामा को साथ, एक नया इतिहास बनाए विकास का और जनता की भलाई का। बोलो सब मेरे साथ आएंगे?
भारतीय जनता पार्टी को आशीर्वाद देंगे, मामा को भी आशीर्वाद देंगे, पीएम साहब को भी आशीर्वाद देंगे। तो उठाओ मेरे साथ दोनों हाथ ईमानदारी से। सब भेद भूल जाओ, हिंदू मुसलमान जाति पाति सब भूलो, जो हमारे लिए काम करेगा उसके लिए हम काम करेंगे। उठाओ दोनों हाथ और बोलो भारत माता की, भारत माता की। मैं भी विश्वास दिलाता हूं कि जीऊंगा तो तुम्हारे लिए और अगर मरना पड़ा तो मरूंगा भी तुम्हारे लिए। बहुत बहुत धन्यवाद।